नमस्कार दोस्तों, Logic Gate जैसे कि AND और not gate, ये सारे गेट के बारे में जानने की आपको जिज्ञासा है। ये सारे gate, logic gate, digital circuit, इस टॉपिक से रिलेटेड प्रश्न हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आते हैं, तो ये सेशन आपके लिए बहुत ही खास आने वाला है। नमस्कार, मेरा नाम है Vivek Pandey, स्वागत है Adda247 के प्लेटफॉर्म पे। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं किसके बारे में, तो Logic Gate के बारे में। ये Logic Gate क्या होता है, ये कैसे काम करता है, हमारे Computer में या किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट में इसके का इस्तेमाल होता है और ये कैसे काम करता है, ये सारे प्रश्नों का जवाब है जो आज के सेशन में मैं आपको देने वाला हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन अबाउट Logic Gate. दोस्तों अगर मैं आपको बात करूं, आ, सिंपल सा बात है, Logic Gate के बारे में अगर कहता हूं एक लाइन में याद रखिएगा, हम लोग कहते हैं इसको Logic Gate है कुछ नहीं, are the basic building, basic building block of any digital system. कोई भी डिजिटल सर्किट बन रहा है, कोई भी सर्किट, कोई भी डिजिटल सिस्टम का इनोवेशन हो रहा है, कोई भी सर्किट, मदरबोर्ड, रैम, वो कुछ भी बन रहा है, डिजिटल इक्विपमेंट। डिजिटल इक्विपमेंट कहने का मतलब है एक ऐसा सर्किट, ऐसा सिस्टम जिसमें जीरो वन का इस्तेमाल हो रहा है। तो ऐसा कोई भी सिस्टम को अगर हम लोग बिल्ड कर रहे हैं तो उसका जो सबसे बेसिक एलिमेंट होगा वो हमारा Logic Gate ही होगा। आप इसको ये ऐसे समझ सकते हैं कि अगर मैंने एक घर बनाया है, अगर मैंने एक घर बनाया, मान लीजिए पूरा सर्किट मेरा घर है, तो घर में जो ईंट है, ईंट क्या है, सबसे बेसिक एलिमेंट है। हर एक एक ईंट को हम लोग जोड़ के घर कंप्लीट करते हैं। उसी तरह हम यहाँ पे कोई भी अगर डिजिटल सर्किट का फॉर्मेशन करते हैं तो जो घर में हमारा ईंट काम करता है वही काम हमारा यहाँ पे Logic Gate काम करता है। मैं उम्मीद करता हूं कि चीजें आप कोरिलेट यहाँ पे कर पाओगे। इसलिए कहा जाता है ये है क्या, तो ये basic building element of any digital system है। कोई भी डिजिटल सिस्टम बन रहा है, कोई भी सर्किट डेवलप हो रहा है, कोई भी इक्विपमेंट बन रहा है, तो उसका सबसे बेसिक कंपोनेंट है, उसे हम लोग Logic Gate कहते हैं। आप समझ सकते हैं जैसे हमारे घर का ईंट, उसी तरह हमारे सर्किट में Logic Gate. ठीक है, I hope so समझ में आ गया होगा। चलिए आगे इस पे चर्चा करेंगे। जैसे आपने नाम भी सुना होगा, and gate, or gate, nor gate, not gate, NAND gate, XOR gate, ये सब क्यों वर्गीकरण किया गया है, ये सब भी हम यहाँ पे आज चर्चा करने वाले हैं। तो बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बता दूं, बेसिकली एक थोड़ा सा एक जानकारी के लिए आपको जानना जरूरी है कि जितने भी Computer या इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में सर्किट का इस्तेमाल करते हैं, हम लोग कहते हैं ना डिजिटल सर्किट, तो बेसिकली दो तरह का सर्किट हो जो इस्तेमाल में लाया जाता है हमारा। एक होता है हमारा कॉम्बिनेशनल सर्किट और दूसरा होता है सीक्वेंशियल सर्किट। ठीक है, एक कॉम्बिनेशनल सर्किट और दूसरा सीक्वेंशियल सर्किट है जिसका उपयोग होता है, यानी जितना भी सर्किट का इस्तेमाल हो रहा है उसको मुख्यतः दो भाग में बांट दिया गया, एक कॉम्बिनेशनल, दूसरा सीक्वेंशियल। ठीक है, दो तरह का काम होता है सर इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में। किस तरह का काम होता है, तो या तो डेटा का फ्लो होगा, फ्लो that means एक जगह से दूसरा डेटा जगह जाएगा, या तो डेटा स्टोर होगा। ये दो ही तरह का काम है जो इक्विपमेंट में हमारा होगा। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट है, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, तो उसमें मुख्यतः दो ही तरह का काम होगा। क्या हो सकता है, या तो जीरो वन को कहीं पे स्टोर करेंगे भाई ताकि बाद में एक्सेस रिट्रीव कर सके, या जीरो वन को हम फ्लो करेंगे यानी कि ट्रेवल करवाएंगे कैलकुलेशन करने के लिए या फिर प्रोसेस करने के लिए, किसी भी काम करने के लिए हम लोग फ्लो करवाएंगे। तो मुख्यतः दो ही तरह का काम हम लोग यहाँ पे कोई भी डिजिटल इक्विपमेंट होता है, या तो डेटा या जीरो वन का फ्लो होगा, या तो डेटा या जीरो वन वहां पे स्टोर होगा। ठीक है, यही दो काम है और यही दो कामों के लिए दो कैटेगरी बांटी गई, एक कॉम्बिनेशनल और दूसरा सीक्वेंशियल सर्किट। तो याद रखिएगा दोस्तों, जो कॉम्बिनेशनल सर्किट होता है उसमें क्या होता है ना, बेसिकली डेटा फ्लो का इस्तेमाल होता है। डेटा जो फ्लोइंग का काम होता है वो कॉम्बिनेशनल में होता है और डेटा जो स्टोर होता है वो सीक्वेंशियल में होता है। जैसे कि आपका रजिस्टर, फ्लिप फ्लॉप, ये सब जो है वो हमारा सीक्वेंशियल सर्किट का एग्जाम्पल है। नाम से ही क्लियर है। सीक्वेंस में जो काम करता है, ये, ये मैंने परिभाषा भी यहाँ पे लिख रखा है, याद भी रखिएगा। सीक्वेंशियल सर्किट होता है क्या, output depend on present input as well as past input. Sequence में क्या होगा, सीक्वेंशियल सर्किट में आ, इसमें जो आउटपुट होगा आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि ये कुछ इस तरह होगा दोस्तों। दोस्तों आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि अगर सीक्वेंशियल सर्किट है तो कोई एक है, ऐसे ऐसे करके बहुत सारा सर्किट बना हुआ है, तो इसमें इनपुट गया होगा और ये फिर इसका आउटपुट इसका इनपुट बन गया होगा, फिर इसका आउटपुट इसका इनपुट बन गया होगा। तो यहां कहने ये चाह रहा है सीक्वेंस सर्किट कि भाई इसका जो काम होगा ये इनपुट पे तो इफेक्टिव होगा ही, साथ ही साथ ये प्रीवियस वाला इनपुट जो है इसका भी इसमें कुछ योगदान होगा, इसीलिए इसका नाम पड़ा सीक्वेंशियल सर्किट। इसलिए बोला जाता है कि present input as well as past input, इस इनपुट का तो यूज है ही, साथ ही साथ इस इनपुट पे का भी ये ध्यान रखेगा कि भाई पहले से क्या इनपुट आ रहा है, इसका भी ख्याल रखा जाता है, इसीलिए इसे कहा जाता है सीक्वेंशियल सर्किट। तो जितना भी स्टोरेज कंपोनेंट जैसे रजिस्टर वगैरह की मैंने बात करा था, ये सब किससे बनता है ना, ये सब है, ये सब क्या है, तो ये सब हमारा सीक्वेंशियल सर्किट का एग्जाम्पल है। ये सब का फॉर्मेशन ऐसा होता है, क्योंकि डेटा स्टोर कर रहा है ना भाई, तो डेटा स्टोर अगर कोई भी कंपोनेंट कर रहा है तो अगर सिर्फ प्रेजेंट पे इनपुट पे काम करेगा तो काम नहीं चलेगा, उसको तो पास्ट डेटा का भी यूज पड़ेगा। ठीक है, अगर मान लो कि आ, अगर मान लो कि दो प्लस दो मैंने ऐड कर दिया, तो अभी दो डाला और दो बहुत पहले डाला था, ठीक है, तो उसका भी तो आवश्यकता पड़ेगा। मैंने कुछ आ, समेशन वहां पे किया, आधा सॉल्व करके छोड़ दिया, तो कहीं ना कहीं प्रेजेंट जो चल रहा है डेटा उस पर तो काम होएगा ही, लेकिन इससे पहले वाला भी जो डेटा है उसका भी आवश्यकता पड़ती है। इसीलिए सीक्वेंशियल सर्किट जितना होता है वो present as well as past input पे भी काम करता है। इसलिए जितना भी स्टोरेज कंपोनेंट है जैसे रजिस्टर, फ्लिप फ्लॉप, हमारा काउंटर, ये सब सीक्वेंशियल सर्किट का उदाहरण है। और उसी तरह डेटा फ्लो के लिए जैसे half duplex, full duplex, half adder, full adder, मल्टीप्लेक्स, मल्टीप्लेक्सर, डीमल्टीप्लेक्सर, ये सब क्या है तो डेटा फ्लो करने का काम करता है, यानी सिग्नल को ट्रेवल करवाने का काम करता है, ठीक है। तो ये ट्रैवल करने का जो काम है ये सारा इक्विपमेंट करता है, तो इसीलिए इसे कहा जाता है। हाँ, इसका पॉइंट ये है कि ये सिर्फ प्रेजेंट इनपुट पे काम करता है, इसको इससे पहले क्या इनपुट आया था इससे इसको मतलब नहीं है। अभी करंट हमको क्या बोल रहे हो पास करने के लिए वो हमको हमसे बात करो। तो वही बोला जाता है कि इसमें सिर्फ प्रेजेंट इनपुट पे फोकस होता है, पास्ट इनपुट पे फोकस नहीं होता है। तो ये दोनों में एक शाब्दिक अर्थ है जो आपको समझना चाहिए। तो इसका उदाहरण क्या है, half adder, full adder, subtractor, half subtractor, full subtractor, multiplexer, demultiplexer, ये सब जो है ये सब किसका उदाहरण हो जाता है, तो ये सब हमारा कॉम्बिनेशन सर्किट का उदाहरण हो जाता है, ठीक है। ये आप समझ में आ गया होगा। अब यही सारे कंपोनेंट जैसे मैंने बताया, रजिस्टर है, फ्लिप फ्लॉप है, ये सब है। अब ये सब जो बना होगा, ये सब जो बना होगा, ये सब बनाने में कहीं ना कहीं किसी एक गेट का इस्तेमाल, यानी एक नहीं बहुत सारे मल्टीपल गेट का उपयोग करके आप ये सारे सर्किट का फॉर्मेशन किया गया। यानी कि हाफ एडर बना होगा, उसमें भी कुछ Logic Gate का इस्तेमाल रहा होगा, यहाँ पे फ्लिप फ्लॉप बना होगा, काउंटर बना होगा, रजिस्टर बना होगा। ये कोई भी डिवाइस यहाँ पे अगर फॉर्मेशन किया होगा, किया गया होगा, तो उसका सबसे जो बेसिक पार्ट होगा, यानी कि ईंटा जो होगा, वो एक सबसे छोटा कंपोनेंट जो वो Logic Gate ही होगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा Logic Gate का क्या काम होता है, Logic Gate यहाँ पे क्या यूज किया जाता है, ठीक है। तो बेसिक बिल्डिंग एलिमेंट होता है कोई भी सर्किट का कौन, तो हमारा Logic Gate होता है। I hope आपको ये चीजें समझ में आ गई होगी, ठीक है। बात करते हैं अब, चलिए अब ये तो सर आपने बता दिया कि Logic Gate क्या है, बेसिक बिल्डिंग एलिमेंट है, क्यों कहा गया है। तो मुख्यतः दो तरह का डिजिटल सर्किट होता है, एक कॉम्बिनेशनल सर्किट, और उसके जो भी एग्जाम्पल हैं उसका फॉर्मेशन जो हुआ वो Logic Gate का उपयोग करके ही हुआ है, यानी एक ईंटा है एक तरह से आपका कह सकते हैं क्या, तो Logic Gate. तो मुख्यतः जितना भी Logic Gate है, यहाँ पे थोड़ा सा मैं एग्जामिनेशन पॉइंट को भी जिक्र कर दूंगा यहाँ पे कि जितना भी Logic Gate है, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि इनमें से कौन सा Logic Gate है या नहीं, तो ये सारा नाम याद रखना। AND gate भी होता है, OR gate, not gate, NAND gate, nor gate, XOR gate, XNOR gate, ठीक है। जॉर मतलब एक्सक्लूसिव ऑफ और, और ये होता है एक्सक्लूसिव ऑफ नॉर, इसे हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो ये दो इतना तरह का Logic Gate है। अगर आपसे पूछा जाए इनमें से कौन सा गेट है या नहीं, तो यही सारा Logic Gate होता है, इसके अलावा और कोई Logic Gate होता नहीं। लेकिन आपके सवाल में पूछा जाए कि सर इनमें से कौन सा सबसे basic Logic Gate कौन होता है, तो मुख्यतः basic Logic Gate जो होता है वो दो ही होता है, तीन ही होता है, एक AND gate, एक nor gate और एक not gate. यही तीन बेसिक है। बेसिक कहने का मतलब यह है दोस्तों कि कह सकते हैं ना मुख्य कितने भाग में बांटा गया, तो मुख्यतः जो आ, कुछ नहीं है मेरे पास, सिर्फ वही है, तो वो क्या है मेरा बेसिक। तो नैंड गेट है, nor gate है और not gate, और बाकी सारा जितना है सभी इसी के इर्द गिर्द घूमता है, ठीक है। इसीलिए अगर आपसे पूछा जाए कि basic Logic Gate कितना होता है, तो ये हमारा AND और और नॉट होता है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल मैंने लिखा यूनिवर्सल गेट, ठीक है।
यूनिवर्सल Logic Gate कौन कौन है, नैंड और नॉर है। तो बात करते हैं इस पे। यूनिवर्सल क्यों कहा गया है? यूनिवर्सल इसलिए कहा गया है दोस्तों क्योंकि यही दो गेट अगर आपको मिल जाए तो दुनिया का क्या AND नैंड है, दुनिया का गेट और भी सारा गेट है उसको फॉर्मेट कर सकते हो। जैसे नैंड गेट, नैंड गेट को तोड़ेंगे तो NOT और AND बनता है, ठीक है, नॉर को तोड़ेंगे तो NOT और और बनेगा, इसीलिए इसे यूनिवर्सल गेट कहा गया, ठीक है। यूनिवर्सल है भाई, इसी से बन जाएगा ये बेसिक वाला सारा, ठीक है। तो याद रखिएगा बेसिक गेट कितना है तो यही तीन है, यूनिवर्सल गेट कितना है तो यही दो है। आपको डिराइव्ड गेट पूछा जाए, ठीक है, डिराइव्ड कहने का मतलब है कि जोड़ जाड़ के बना दिया गया, ठीक है, यानी कि पहले से कुछ कॉन्सेप्ट था, अब है कि कुछ और अदर ऑपरेशन करना था तो उसके लिए और दो गेट बनाया गया जिसको हम लोग जॉर और एक्सक्लूसिव ऑफ नॉर कहा गया, ठीक है। ये काम क्या करता है बेसिकली याद रखिएगा कि सिंपल सा बात है भाई, कोई भी अगर कैलकुलेशन हो रहा है या कुछ भी Computer में काम कर रहा है तो वहां प्लस माइनस गुना भागा डिवाइड यही सब काम हो रहा है ना भाई अंदर में। कल मैंने बताया था ना Computer अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट है, तो ये जोड़ घटाव गुना भागा ये सारा जो काम है वो कौन करता है, वो हमारा यही सारा गेट ही तो करेगा भाई। तो तो इसीलिए इसे बेसिक बिल्डिंग, जितना भी अंदर इंटरनल ऑपरेशन होगा, सिंपल सा बात है भाई, अंदर जो भी जाएगा वन जीरो का ही काम होगा। कुछ भी है, हम विवेक भी लिखें तो भी वन जीरो में जाएगा, हम गाना भी सुनाएं तब भी वन जीरो में जाएगा, कुछ भी है तो वन जीरो अंदर जा रहा है तो वो वहाँ पे ऑपरेशन करेगा, कैलकुलेशन करेगा। तो वो कैलकुलेशन करने के लिए कुछ एलिमेंट्स का इस्तेमाल करता है, तो वो है इस, ये सारे एलिमेंट, यानी Logic Gate का इस्तेमाल करता है। तो आपको यहाँ पे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये याद रखना है कि कौन कौन से Logic Gate होते हैं और कौन से किस कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। ये एक सवाल आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बनता है और मैं उम्मीद करता हूं ये समझ में भी आपको आ गया होगा, ठीक है। बात करते हैं अब हर गेट के बारे में थोड़ा सा जिक्र कर लें दोस्तों। तो सबसे पहला बात है करते हैं अगर बेसिक वाले गेट में, ठीक है, अगर बेसिक वाले गेट में सबसे पहला एग्जाम्पल कौन है तो हमारा AND gate है, ऑलमोस्ट सुना भी होगा। एग्जाम में क्या पॉइंट इंपॉर्टेंट होता है ये हम यहाँ पे जिक्र कर दें। AND gate से आपसे एग्जाम में कभी-कभी ये पूछा जाता है कि अगर आप AND gate का इस्तेमाल कर रहे हो और दोनों स्विच ऑफ है, दोनों आ, मतलब क्या है ऑफ मोड में, जीरो का मतलब हम लोग कहते हैं ऑफ, ठीक है, जीरो का मतलब कहते हैं ऑफ और वन का मतलब कहते हैं ऑन, ठीक है। सिग्नल ऑन का मतलब सिग्नल जा रहा है और ऑफ का मतलब सिग्नल बंद है, तो ऑन ऑफ भी इसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर AND gate का उपयोग कर रहे हो और दोनों स्विचेज ऑफ है, यानी दोनों इनपुट अगर जीरो जीरो है तो आउटपुट क्या होगा, तो दोस्तों आउटपुट मेरा जीरो होगा, ठीक है। तो ऐसा ही सवाल आपसे पूछा जाएगा, कंडीशन दिया रहेगा कि भाई अगर दोनों ऑन रहेगा, अगर दोनों ऑन रहेगा AND gate में तो आउटपुट क्या होगा। तो ये सवाल है जो एग्जाम में पूछा जाता है। तो ठीक है सर, ये तो ठीक है पूछा जाएगा, लेकिन रटना बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, समझ में नहीं आता है, कंफ्यूज हो जाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों कुछ लॉजिक है जो हम लोग यहाँ चूंकि Logic Gate पढ़ रहे हैं तो लॉजिक तो देंगे ही। तो AND gate को बेसिकली ना मल्टीप्लाई वाला गेट बोला जाता है। क्या बोला जाता है, मल्टीप्लाई वाला गेट। देख सकते हो यहाँ मल्टीप्लाई डॉट से मल्टीप्लाई को रिप्रेजेंट करते हैं। तो AND gate बेसिकली क्या है, मल्टीप्लाई को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो मल्टीप्लाई मतलब गुना, ठीक है। तो गुना कैसे आप देख सकते हो, अगर मान लो दोनों इनपुट जीरो जीरो है तो जीरो को जीरो से गुना करूंगा तो क्या होगा, जीरो ही होगा ना, ठीक है। उसी तरह जीरो और वन को भी गुना करूंगा तो जीरो ही होगा।
वन और जीरो को भी गुना करूंगा तो मेरा जीरो ही होगा, और वन और वन को भी गुना करूंगा, वन और वन को गुना करूंगा तो मेरा वन होगा। तो ऐसे आप याद रख सकते हैं, AND का मतलब मल्टीप्लाई, बस ये दिमाग में रखना है, ए एम, AND का मतलब मल्टीप्लाई, AND का मतलब मल्टीप्लाई, बस याद हो जाएगा। मल्टीप्लाई का लॉजिक रहेगा ही। आ, या इसको ऐसे भी याद रख सकते हो कि AND gate मल्टीप्लाई पे काम करता है, और इसमें क्या होता है कि दोनों इनपुट जब तक ऑन रहेगा, आप इसको एक और नाम दे सकते हैं, जीरो को लो भी कहते हैं और वन को हाई भी कहते हैं, ठीक है। ये भी लिखा रह सकता है एग्जाम में कि सिग्नल जब हाई रहता है और, और, आ, AND gate में जब दोनों सिग्नल हाई होगा तो आउटपुट क्या होगा, ऐसा भी सवाल बन सकता है एग्जाम में, ठीक है। तो आप ऑन ऑफ बोलो या हाई लो बोलो, ऑल आर सेम, ठीक है। तो AND gate में जब, जब दोनों सिग्नल हाई होगा तभी मेरा आउटपुट हाई होगा, जब दोनों सिग्नल, आ, दोनों इनपुट हाई होगा तभी मेरा आउटपुट मेरा हाई होगा। किसमें? तो AND gate में। ऐसे ही याद रख लेना, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं ये समझ में आ रहा होगा आपको। AND gate मल्टीप्लाई पे काम करता है, तो इसका बस यही याद रखना, मल्टीप्लाई है तो दोनों इनपुट, दोनों इनपुट अगर हाई है, दोनों इनपुट अगर हाई है तो मेरा आउटपुट भी हाई होगा, ठीक है। हाई मतलब वन। अब एक चीज और समझ लीजिएगा, आपसे कभी-कभी यही पूछा जाएगा कि इसमें कितने तरह के, कितना इनपुट होता है, मुख्यतः दो इनपुट होता है, ठीक है। आउटपुट तो चलो एक ही होगा, ठीक है। I hope so ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। दूसरा पॉइंट पे बात करते हैं, OR gate. OR gate जो है बेसिकली प्लस पे काम करता है, जोड़ पे, ठीक है, लिखा भी गया है। और इसमें भी दो ही इनपुट होता है, ये इसका डिजिटल सर्किट है, ऐसा दिखता है, और ये इसका आपका ट्रूथ टेबल हो गया। तो AND gate बेसिकली प्लस पे काम करता है, ठीक है। AND gate क्या है, बेसिकली प्लस पे काम करता है। तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हो कि इसमें कोई भी इनपुट अगर हाई है, एनी इनपुट इज हाई, अगर कोई भी इनपुट हाई है तो आउटपुट आपका हाई होगा। कोई भी input, any input is high, अगर कोई भी इनपुट हाई है तो आउटपुट मेरा हाई होगा। देख लो, चेक कर लेते हैं, दोनों इनपुट लो है तो आउटपुट लो है, बिल्कुल सही। इसमें एक इनपुट हमको हाई मिल गया तो हाई हो गया, इसमें भी एक इनपुट मेरा हाई मिल गया तो ये मेरा हाई हो गया, इसमें भी दोनों इनपुट हाई है तो मेरा हाई हो गया। तो बस यही याद रख लेना कि OR gate क्या करता है, OR gate प्लस पे काम करता है, ओ ए ऐड पे काम करता है, ठीक है। तो ये क्या है, इसका बस लॉजिक ऐसे याद रखिएगा कि कोई भी एक इनपुट हाई हो, कोई भी और, और मतलब ना रीजनिंग में पढ़ते हैं ना और वाला गेट में, कोई भी एक, कोई भी एक लड़का है, तो ऐसा रीजनिंग सिलोलॉजी में हम लोग पढ़ते हैं। तो क्या है दोस्तों, इसमें कोई भी अगर एक इनपुट हाई होगा तो आउटपुट मेरा हाई होगा। उसमें क्या है, जब तक दोनों इनपुट हाई नहीं होगा तब तक इनपुट, सॉरी, जब तक दोनों इनपुट हाई नहीं होगा तब तक वहां हाई नहीं होगा। किसमें? तो AND में था। बस ऐसे याद रखिएगा, उस दोनों का लॉजिक यही है, इसमें कोई भी any input is high then output is high, ठीक है। चलिए बात करते हैं तीसरा not gate. Not gate एक ऐसा है जिसमें एक ही इनपुट होता है और एक आउटपुट होता है। सिंपल सा, ये जस्ट उल्टा है। अगर इनपुट ये उल्टा कर देता है, यानी हम बोलेंगे दिन तो ये कर देगा रात, हम बोलेंगे रात तो कर देगा दिन, हम बोलेंगे लड़का कर देगा लड़की, हम बोलेंगे लड़की तो कर देगा लड़का। वही है, ये इनपुट जीरो लेगा आउटपुट वन हो जाएगा, वन हो जाएगा तो उसको जस्ट उल्टा करता है, जो इनपुट इसको मिलेगा ना उसका जस्ट उल्टा करेगा, ठीक है। तो दिन का उल्टा रात कर देता है। वैसी तरह कि जीरो इनपुट करोगे तो आउटपुट वन दे देगा, वन इनपुट करोगे तो जीरो, जीरो का मतलब लो और वन का मतलब हाई होता है। तो ऐसे आप याद रख सकते हो। नॉट क्या करता है, तो रिवर्स का काम करता है, इसको रिवर्स गेट भी बोला जाता है, ठीक है। तो not gate कैसे काम करता है दोस्तों, तो ये मेरा रिवर्स पे काम करता है। ऐसे इसका सिंबल भी होता है, आप ऐसे बार से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। चलिए बात करते हैं अगला नैंड गेट। ये कैसा गेट था दोस्तों मेरा, ये मेरा यूनिवर्सल गेट था, यूनिवर्सल गेट था। पूछा भी जाएगा यूनिवर्सल गेट कौन है, तो यही वाला है, ठीक है। तो बेसिकली AND gate क्या है ना, नैंड गेट क्या है, AND का नॉट वाला फंड, मतलब AND का नॉट वाला रूप है, ठीक है। यानी नॉट और AND को जोड़ के बनाया गया है क्या, तो AND बनाया गया है। तो जो काम AND, मान लो कि AND काम जो भी कर रहा था, ठीक है, इसका रिवर्स कर देंगे, इसका रिवर्स कर देंगे तो हमारा नैंड बन जाएगा। समझिएगा चीजों को, N A N D NAND, हाँ ठीक है। तो जो AND कर रहा था अगर उसके ऊपर उल्टा उसका कर दें, यानी उसके ऊपर बाहर लगा दें, तो जो AND कर रहा था उसका जस्ट ये उल्टा कर देगा। समझिएगा, नैंड गेट क्या है, तो AND का उल्टा है, यानी जिस स्टेज में AND वन था उस स्टेज में नैंड जीरो हो जाएगा, और जिस स्टेज में AND जीरो था उस स्टेज में नैंड हमारा वन हो जाएगा, और जिस स्टेज में AND हमारा वन था उस केस में ये जीरो हो जाएगा। वही वाला हार्ट है, सब एक लगता है एक ही सब कुछ बोल दिया हूं, ठीक है। बात करते हैं, देखो सिंपल सा याद रखिएगा, आपको अगर नैंड वाला याद है, थोड़ा सा यहाँ पे नैंड वाला, सॉरी AND वाला मैं लिख देता हूं, अगर आपको याद होगा AND में क्या था, AND में मैंने बोला था कि जब तक दोनों इनपुट हाई होगा तभी ये आउटपुट हाई होगा। तो यानी दोनों इनपुट हाई है, यानी यहाँ वन होगा, बाकी सारा जीरो था वहां पे, याद है आपको, नहीं याद है तो थोड़ा पीछे वीडियो देख लेना, ठीक है। तो दोस्तों अब देखो ये था AND का, और इसी का उल्टा है ये वाला, इसी का उल्टा है, देख लो, जीरो का उल्टा वन, जीरो का उल्टा वन, जीरो का उल्टा वन, वन का उल्टा जीरो। तो सिंपल सा बात है भाई, नैंड क्या कर रहा है, तो AND का उल्टा कर रहा है। जो AND करता था उसका जस्ट ये उल्टा करेगा। AND बोलेगा कि भाई हम अभी ऑन है, तो बोलेगा ना हम ऑफ होंगे, ठीक है, वही चीज है। तो याद रखिएगा नैंड गेट का क्या होगा कि भाई जब दोनों लो है तब भी हाई है, कोई भी एक आपको देख रहे हो जीरो वन बी एक हाई है तब भी ये हाई है, और यहाँ पे भी एक हाई है तो एक हाई, यहाँ पे दोनों जब हाई है तो ये क्या कर रहा है, लो कर रहा है। तो ये इतना याद रखना बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, इसलिए याद रखना कि नेंड क्या करेगा, AND का जस्ट उल्टा करेगा। जो काम जिस कंडीशन में AND जो काम कर रहा था उसका जस्ट ये उल्टा कर रहा था, ठीक है। AND क्या कर रहा था कि दोनों हाई हो रहा था तभी ये हाई दे रहा था, ठीक है। दोनों अगर वन हो रहा था तभी ये वन दे रहा था। ये बोलेगा ना तुम दोनों वन दोगे तो हम जीरो करेंगे, तुम दोनों वन करोगे तो हम लो हो जाएंगे। तो वही चीज है यहाँ पर। तो आप समझ लीजिएगा नैंड गेट क्या है, तो नैंड गेट हमारा AND का उल्टा होता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं आगे। तो ये हो गया आपका किसका, तो ये नैंड का हो गया। दूसरा है आपका nor gate का। तो यही बात उसके साथ भी है, जो और करता था उसका ये उल्टा करेगा, ठीक है। ये बड़ा मतलब बोलता है कि नहीं भाई जो तुम करेगा उसका जस्ट उल्टा करेंगे। तो और क्या बोला था याद करो, और मैं क्या बताए थे, और बोला था कि भाई हमको कोई भी एक इनपुट दे दोगे ना वो हाई, तो हम रिजल्ट हाई ही देंगे। वो बोला था कि अगर हमको कोई भी एक इनपुट हाई दोगे तो हम रिजल्ट हाई ही देंगे। याद होगा आपको अभी जैसे मैंने बताया भी था ए प्लस बी में, ठीक है, वहां पे क्या था जीरो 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 दे रहा था, यहाँ पे भी एक इनपुट हाई तो हाई मिल रहा था, यहाँ पे भी एक इनपुट हाई तो हाई, और यहाँ पे भी हाई। वो बोला था AND वाला, सॉरी और वाला, कि हमको एक भी हाई दे दो हम रिजल्ट हाई करेंगे, हमको एक भी हाई इनपुट दो हम रिजल्ट हाई कर देंगे। तो वही चीज किया। लेकिन नैंड क्या बोलता है भाई जो तुम करेगा ना उसका जस्ट हम उल्टा करेंगे। देख लो सबका इसका रिजल्ट उसका उल्टा होगा। यहाँ जीरो था तो यहाँ वन आ गया, यहाँ वन था तो ये जीरो आ गया, ये वन था तो ये जीरो आ गया, और ये वन था तो जीरो आ गया। तो ऐसे ही याद रख लो, ठीक है। ये मतलब ये और का उल्टा करेगा, ठीक है। चलिए तो ये हो गया, दोनों यूनिवर्सल गेट है, ये याद रखिएगा, मैंने बता भी दिया। तीसरा है एक्सक्लूसिव ऑफ और, ठीक है, एक्स और हम शॉर्ट फॉर्म में वहां पे लिखे थे, फुल फॉर्म होता है एक्सक्लूसिव or gate, ठीक है। ये इसका आपका डिजिटल सर्किट है, काम कैसे करता है। तो चूंकि और का फॉर्मेशन है ना, तो प्लस तो सिंबल रहेगा ही, इसको ऐसे याद रखिएगा। कैसे, आप एक तो यहाँ पे दिख भी रहा है, याद रखना। आप मेरी क्लास में क्यों आए हो, मेरी क्लास में इसलिए आए हो ताकि सर ये तो आप नेट से भी पढ़ लेंगे, कहीं भी अवेलेबल है। मैं यहाँ पे क्लासेस में आप इसलिए आए हो मित्रों क्योंकि यहाँ पे हम आपको याद करवा देंगे, ठीक है, चीजें आपके दिमाग में छप जाएगी। मेरा प्रयास यही है कि अगर मेरा आधा घंटा का वीडियो आप देखते हो तो आप जो भी मैं डिलीवर कर रहा हूं आपके दिमाग में रहे, निकले नहीं वो, मेरी यही कोशिश रहती है। और अगर इसमें हमें सफलता मिल रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, या सर मुझे सफलता इस पर मिल रही है, या आपको और हमसे क्या एक्सपेक्टेशन है वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए बात करते हैं। तो or gate को याद रखने का तरीका क्या है, ये क्या होता है कि जब भी डिफरेंट इनपुट रहेगा, ठीक है, देखो डिफरेंट इनपुट है ना, यानी कि जीरो वन वन जीरो, तब ये हाई होता है, तब ये हाई होता है, ठीक है।
सर चलो कोई बात नहीं, लिख देता हूं, तब ये हाई होता है, ठीक है। जब भी डिफरेंट इनपुट होगा, यानी कि जोर में क्या होगा कि जब लड़का और लड़की होगा तभी शादी होगा, ठीक है, लड़का लड़का से शादी नहीं करेगा ये। जब लड़का लड़की से शादी होगा, लड़का और लड़की रहेगा, यानी कि दोनों उल्टा रहेगा, तभी रिजल्ट हाई करेगा। ऐसे याद रखना, शादी कब हो सकता है, जब लड़का और लड़की रहे तभी ये शादी हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए याद रखना, जोर को कैसे याद रखना है कि जो दोनों डिफरेंट इनपुट रहेगा, यानी वन जीरो या जीरो वन, तब ये हाई देगा। अगर सेम इनपुट रहेगा, यानी जीरो जीरो रहेगा, वन वन रहेगा, तो ये आउटपुट हमारा लो देगा, यानी कि जीरो देगा, याद रखिएगा। जीरो वन वन वन, तो ऐसे याद रखना कि दोनों डिफरेंट इनपुट रहेगा तब ये हाई देगा। ये कब हाई देगा, जब दोनों डिफरेंट इनपुट रहेगा। कौन, तो मेरा एक्सक्लूसिव ऑफ और, यानी कि जोर। अब इसी का जस्ट उल्टा हो जाएगा कौन, तो नॉर हो जाएगा। तो एक्सक्लूसिव ऑफ नॉर जस्ट उसका उल्टा है, देख सकते हैं। ये उसका, ये क्या करेगा, ना ना हम लड़का लड़का का भी शादी कर देंगे, उस, उसका बात ये काटता है ना, यानी कि वो ये वाला काम कर रहा था, वो लड़का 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 लड़की का शादी सिर्फ करवा रहा था, ये बोला ना हम लड़का लड़का का भी शादी कर देंगे, हम लड़की लड़की का भी शादी कर देंगे, तो वही काम ये कर रहा है वो, क्योंकि ये जस्ट उसका दुश्मन है, उसकी बात को ये मानता नहीं है, और ये बोला कि ना हम लड़का लड़का का शादी कर देंगे, हम लड़की लड़की का भी शादी कर देंगे, तो कर रहा है भाई लोग zero zero high one one high, बाकी ये दोनों पॉइंट यहाँ पे जीरो ही हो रहा है। तो ऐसे आप इसको याद रख सकते हैं। तो दोस्तों ये सारा था हमारा Logic Gate, याद रखिएगा। जितने भी Logic Gate थे मैंने सबके बारे में बताया, आ, इसका क्या यूज़ है हमारे डिजिटल सर्किट में वो भी मैंने विस्तार से स्टार्टिंग में बताया। मैं उम्मीद करता हूँ आज का सेशन आपने अगर पूरा देखा, देखिएगा ज़रूर पूरा सेशन को, तो आपको क्या फ़ायदा होने वाला, Logic Gate के बारे में पूर्णतः इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और इसके इर्द गिर्द कुछ भी अगर सवाल आपके एग्जामिनेशन में आ रहे हैं तो वो छूटेगा नहीं, ये मेरा यहाँ पे एक कमिटमेंट रहता है, ठीक है। अगर इसके अलावा भी और कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कॉमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा, मैं आपको वो सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। एक जानकारी और मैं दे दूँ, इस पूरी क्लास की एक प्लेलिस्ट बन गई है computer knowledge for competitive examination, उस प्लेलिस्ट में जाइएगा और हर वीडियो को एक सिस्टमेटिकल वे में मैंने पिरोया है, एक धागे में मैंने वन बाय वन सिस्ट वे में बना रहा हूँ सारे वीडियो, तो हर वीडियो को देखिएगा, Computer रिलेटेड जितने भी समस्याएं हैं वो आपकी दूर हो जाएगी, ठीक है। चलिए, तो ये रखा आज का सेशन, मैं यहीं पे अंत करूंगा। कैसा लगा ये सेशन मुझे ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ हर बच्चे से मैं कहता हूँ अपना फ्रूटफुल रिव्यू और कमेंट भी जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है, ताकि नेक्स्ट वाली वीडियो बनाने में मुझे उससे एक इंस्पिरेशन मिले या मुझे एक आइडिया लग जाए कि आपको कौन सा टॉपिक चाहिए, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले वाले सेशन में आ, कुछ नए वीडियोज़ के साथ, कुछ नए तथ्यों के साथ, ठीक है। तो tata, bye bye and good luck.